Anatomy of a fall. Film समीक्षा। Anatomy of a fall एक 2023 French courtroom drama thriller film है, जो Justine Triet द्वारा निर्देशित है और पटकथा ट्रिट और Arthur Harari द्वारा सहलिखित है। इसमें Sandra Hüller एक लेखिका की भूमिका में हैं, जो अपने पति की मौत के मामले में अपनी बेगुनाही साबित करने की कोशिश कर रही है। Anatomy of a fall का विश्व प्रीमियर 21 मई 2023 को छिहत्तरवें कांस film फेस्टिवल में हुआ, जहां इसने पाल्मे डियोर और पाम डॉग पुरस्कार जीता और क्वीर पाम के लिए प्रतिस्पर्धा की। इसे 23 अगस्त 2023 को ले पैट्टे द्वारा फ्रांस में जारी किया गया था। film को आलोचकों से प्रशंसा मिली, जिन्होंने ट्रिट और हुलर की प्रशंसा की और इसने फ्रांस में 10 लाख से अधिक प्रवेश बेचे हैं। ग्रेनोबल के एक शैलेट में उपन्यासकार सैंड्रा वोल्टर का साक्षात्कार उनके पति सैमुअल मालिस्की द्वारा तेज संगीत बजाने के कारण रोक दिया गया और साक्षात्कारकर्ता वहां से चला गया। उनका आंशिक रूप से अंधा बेटा डैनियल अपने गाइड कुत्ते स्नूप के साथ टहलने के लिए बाहर जाता है और सैमुअल को गिरने के कारण सड़क पर मृत पाता है। शव परीक्षण से पता चला कि सैमुअल के सिर पर घाव उसके शरीर के जमीन पर गिरने से पहले किया गया था, जिससे सैंड्रा संदेह के घेरे में आ गई। उसके वकील और पुराने दोस्त विंसेंट रेंजी ने यह दावा करने की योजना बनाई है कि यदि उसे दोषी ठहराया जाता है तो सैमुअल की आत्महत्या से मृत्यु हो गई, और यह विश्वास न करने के बावजूद कि उसने खुद को मार डाला, वह उसे सैमुअल की मृत्यु से कुछ महीने पहले एस्पिरिन की अधिक मात्रा लेने के प्रयास के बारे में बताती है। उसने उसकी बाह पर एक चोट देखी है, जिसके बारे में उसका दावा है कि वह एक काउंटरटॉप से टकराने के कारण लगी है। डैनियल का दावा है कि जब वह घर से बाहर निकला था तो उसके माता-पिता झगड़ा नहीं कर रहे थे, लेकिन जब संगीत की आवाज के परीक्षण से पता चला कि उसने उन्हें वहां से बात करते हुए नहीं सुना था जहां वह दावा करता है कि वह था, तो उसने अपनी कहानी बदल दी। यह अटारी की खिड़की के नीचे एक शेड पर खून के छींटे और मरने से एक दिन पहले सैमुअल और सैंड्रा के बीच हुई लड़ाई की रिकॉर्डिंग के साथ मिलकर अभियोग का संकेत देता है। विंसेंट के साथ गवाही का अभ्यास करते समय सैंड्रा बताती है कि सैमुअल उस दुर्घटना के लिए तकनीकी रूप से जिम्मेदार था जिसने डैनियल को अंधा कर दिया, जिससे वह अवसादग्रस्त स्थिति में आ गया जिससे वह कभी भी पूरी तरह से उबर नहीं पाया। एक साल बाद मुकदमा शुरू हो गया है।
सेंड्रा की बचाव टीम का दावा है कि सैमुअल अटारी की खिड़की से गिर गया और उसका सिर शेड पर लगा, जबकि अभियोजन पक्ष का मानना है कि उसने उसे किसी कुंद वस्तु से मारा और उसे दूसरी मंजिल की बालकनी से धक्का दे दिया। सैमुअल के मनोचिकित्सक और अभियोजक के साथ एक बहस के दौरान उसने स्वीकार किया कि डैनियल की दुर्घटना के बाद उसे सैमुअल के प्रति नाराजगी महसूस हुई। रिकॉर्डिंग चलाई जाती है और सैमुअल ने उस पर साहित्यिक चोरी, बेवफाई और उसके जीवन पर नियंत्रण रखने का आरोप लगाया। बहस हिंसक हो जाती है और जबकि सैंड्रा को यह स्वीकार करने के लिए मजबूर किया जाता है कि चोट तब लगी थी, वह दावा करती है कि बाकी हिंसा सैमुअल ने खुद पर भड़काई थी। सेंड्रा ने स्वीकार किया कि डैनियल की दुर्घटना के बाद उसके कई मामले थे और पिछले साल एक और मामला था, जिसका अर्थ है कि साक्षात्कारकर्ता को बहकाने की कोशिश के डर से सैमुअल ने साक्षात्कार में बाधा डाली। वह इस बात पर जोर देती है कि उसने सहमति से सैमुअल के खारिज किए गए उपन्यास की रूपरेखाओं में से एक से एक विचार उधार लिया था जिसे उसने अपनी किताब में बदल दिया। अभियोजक ने अपनी कहानियों में अपने व्यक्तिगत संघर्षों को लिखने के अपने पैटर्न को नोट किया है और कैसे सैमुअल की हत्या उसके सबसे हालिया उपन्यास के एक छोटे चरित्र के विचारों को प्रतिबिंबित कर सकती है। उनका दावा है कि सैमुअल ने अपनी स्वतंत्रता के लिए इतनी सख्ती से लड़ने के अगले दिन खुद को नहीं मारा होगा, जबकि विंसेंट सैमुअल के तनाव और असफल लेखन करियर को आत्महत्या के लिए प्रेरणा बताते हैं। जो कुछ हुआ उससे परेशान होकर डैनियल बहस बंद करने से पहले गवाही देने के लिए सहमत हो गया, लेकिन उसने सैंड्रा को अस्थायी रूप से घर छोड़ने के लिए कहा। यह याद करते हुए कि सैमुअल के आत्महत्या के प्रयास के तुरंत बाद स्नूप बीमार हो गया था, डैनियल ने उसे एस्पिरिन खिलाई और पाया कि इसका वही प्रभाव है। संदेह है कि उसने सैमुअल की उल्टी खा ली है और इसलिए सैंड्रा के दावे को मान्य करता है कि घटना उसी तरह हुई थी जैसा उसने वर्णित किया था। हालांकि वह अभी भी अनिश्चित है कि क्या हुआ था। उसकी गवाही में हस्तक्षेप को रोकने के लिए उसकी निगरानी करने के लिए नियुक्त महिला ने उससे कहा कि वह उस पर विश्वास करे जिसके साथ वह रह सकता है। वह अपनी गवाही के दौरान याद करते हैं कि स्नूप को अस्पताल ले जाते समय सैमुअल ने कुत्ते की संभावित मौत के बारे में बात करते हुए अपने आत्मघाती विचारों को प्रकट किया था। डैनियल ने अपना विश्वास बताया कि सैमुअल की मृत्यु आत्महत्या से हुई और सैंड्रा जल्द ही बरी हो गई। वह घर आती है, डैनियल को बिस्तर पर रखती है और स्नूप के साथ सोने से पहले उसकी और सैमुअल की तस्वीर देखती है।